गांधीयन प्रिंसिपल की बात की मैंने, तो एक लाइन और तुम्हारे सीखने के लिए, निबंध के लिए भी समझ लो कि मान लो कि कोई एक आतंकवादी है और आतंकवादी ने हत्याएं की, लेकिन गांधीयन प्रिंसिपल में जाओगे तो उसमें यह है कि हम उस आतंकवादी, उस व्यक्ति से, उस कसाब से घृणा नहीं करेंगे, जबकि उसने हत्याएं की है, लेकिन कसाब से हम घृणा नहीं करेंगे। हम उस आदर्श से, उस सोच से, उस घृणित मानसिकता से, उस विचारधारा से घृणा करेंगे जो कसाब को पैदा करता है। कसाब को उसके कर्म की सजा मिली, लेकिन अगर कसाब को मारते रहोगे तो कसाब तो मरते चले जाएंगे, लेकिन वो विचारधारा जिंदा रह जाती है। और मारने से, हत्या करने से, फांसी लगाने से, अटैक करने से व्यक्ति सब मरता चला जाएगा, लेकिन वो विचारधारा चारों तरफ आग की तरफ फैलने लगती है। तो अगर कोई विचारधारा अंधवाद में फंसा हुआ है तो उसको विचारधारा से ही सुधारा जा सकता है, उसको हिंसा से सही नहीं किया सकता है, फांसी लगाने से सही नहीं किया सकता है। यहाँ तक कि कैपिटल पनिशमेंट को भी कई देशों ने बैन कर दिया कि हम जब जीवन देने का अधिकार नहीं है हमारा, तो जीवन लेने का अधिकार कैसे हो सकता है। हम किसी को मृत्यु दंड नहीं देंगे, क्योंकि उस व्यक्ति में दोष न देख करके उस व्यक्ति के अंदर में जो भावना या सोच या जो उस व्यक्ति का जो उसकी जो मानसिकता विकसित हो गई, उसमें वो कहाँ से एंगर आया, इतनी घृणा कहाँ से लाई, उसके कॉज में जाना होगा। क्योंकि आतंकवादी कोई जेनेटिकली आतंकवादी नहीं होता है। कसाब को कोई मुल्ला मिल गया, समझा दिया कि तुम हत्या करोगे, इस्लाम खतरे में है, ऊपर जाओगे तो ऊपर में हूर की परियां मिलेंगी, ये करो वो करो, सब जगह तो वही है। ये आशाराम बापू टाइप के लोग सब क्या है, ये लोग तो वही करते रहते हैं ना, ब्रेन वॉश कर करके करते रहते हैं। तो रूट कौन है? रूट है आशाराम बापू, उसको एलिमिनेट करना होगा सोसाइटी से। हम लोग क्या करते हैं कि आशाराम बापू के जो चेले हैं या जो उनके साथ लगे हुए हैं, उन लोगों को पकड़ने लगते हैं। उन लोगों को चुन चुन कर मारने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। आशाराम बापू को ऊपर में जो मुल्ला है उसको मारना पड़ता है, वो जो जहाँ से निकल रहा है ये घृणा, वहाँ ख़त्म करो। नक्सलवाद को ख़त्म करना है तो नीचे उसके कैडर को मारने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ऊपर में मारो, ऊपर में पकड़ो।
तब नक्सलवाद खत्म होगा। और देखो, कोई भी सोच चिंतन यदि हिंसा की ओर ले जाता है, मानव हत्या की ओर ले जाता है, पुलिस का ही हत्या हो, सीआरपीएफ का ही हत्या हो, किसी का भी हत्या हो, तो वो चिंतन सही नहीं हो सकती है गांधी और बुद्ध के देश में।